हेलो, लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था Spearman's Method, जिसको रैंक कोरिलेशन मेथड भी कहते हैं, और मैंने इसका एक आपको छोटा सा एक सिंपल क्वेश्चन भी करवाया था। और आज के वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं दो क्वेश्चंस। हम लोग सॉल्व करेंगे actually questions, question number 13 and question number 15। So let us start with question number 13। ये क्वेश्चन हम नोट करते हैं सबसे पहले। <clears throat> नाउ मैंने क्वेश्चन नोट कर लिया है। हमारी वैल्यूज हैं 20, 11, 72, 65, 20, 11, 72, 65, 43, 29, 50, 43, 29, 50, then 60, 63, 26, 35, 60, 63, 26, 35, 43, 51, 37। Okay, मैं क्वेश्चन गलत नोट नहीं करना चाहता, अदरवाइज पूरा बैंड बज जाएगा। ठीक है, तो हमने क्वेश्चन यहाँ पे लिख लिया है। अब हम आंसर करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, फॉर्मूला लिख लेना चाहिए, जिससे कि हमें पता रहे कि हमें करना क्या है। So R is equal to 1 minus 6 summation d square upon n cube minus n। आप क्या कीजिए, यहाँ पे रैंक दीजिए सबसे पहले x को, तो जो छोटा नंबर है उससे रैंक देना स्टार्ट करेंगे। 1, then 20 जाएगा 2, then 29 3, then 54, my bad, then 43 will be 4 and 50 will be 5, then 65 will be 6 and then 72 will be 7। फिर हम रैंक देंगे y को, यहां पर 26 लोएस्ट लग रहा है मेरे को, 26, then comes 35, then comes 37, then comes 43, then 51, then 60, then 63। यहां पर हमने रैंक दे दिया। अब क्वेश्चन कह रहे हैं d निकालो, तो d निकाल लीजिए, दोनों का डिफरेंस निकाल दो। 6 माइनस 2 इस 4, आप प्लस में माइनस में कैसे भी लिख लो, स्क्वायर करना बाद में कैंसिल हो जाएगा। Then minus 6, 6, 4, 0, minus 2 and 2। तो यहां पर मैंने rank x minus rank y करा है, 2 minus 6, 1 minus 7, 7 minus 1, 6 minus 2, 4 minus 4, 3 minus 5, 5 minus 3। हम d square निकाल लेते हैं।
16 36 36 16 0 4 and 4। हम वैल्यूज पुट करते हैं, हमें इसका टोटल निकालना है। 1 माइनस 6 इंटू जो भी टोटल आएगा वो भी कर लेंगे, डिवाइडेड बाय n आ रहा है 1 2 3 4 5 6 7। Again 1 2 3 4 5 6 7, there are 7 rows, so 7 cube minus 7। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, आंसर आ जाएगा। Now guys मैंने इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लिया है यहाँ पर, तो हमारा d square को अगर आप ऐड कर रहे हैं यहाँ पर तो हमारा आ रहा है 1 1 2, 36 plus 36 plus 16 plus 16 plus 4 plus 4। फिर अगर हम वैल्यू में पुट कर देते हैं तो 7 क्यूब आ रहा है 343 होता है 7 cube minus 7 that is 336। तो सॉल्व करके आ रहा है 1 minus 672 upon 336 that is 1 minus 2। Answer is -1। क्या ऐसा हो सकता है कि आंसर -1 आ जाए? The answer is yes, ऐसा हो सकता है। और ये होता है परफेक्टली, ये होता है परफेक्टली नेगेटिव। और अगर आप क्वेश्चन देखोगे ना तो आपको क्लियर भी होगा कि ये परफेक्टली नेगेटिव क्यों है। एक बार आप देखिए, रैंक देखिए जरा, जो x में रैंक दी गई है वो है 1, जहां पे x ने रैंक दी है ना 1, उसमें y ने रैंक दी है 7, मतलब बिल्कुल उल्टा। वो कह रहे हैं ये रैंक 1 है और वो कह रहे हैं वो रैंक 7 है। फिर जहां पर रैंक है 2 सेकंड, वहां पर y ने दिए सेकंड लास्ट। फिर जहां पर है थर्ड, वहां पर है थर्ड लास्ट, मतलब बिल्कुल रिवर्स में चल रहा है। जहां पे रैंक x ने दिया है लास्ट, वहां पे रैंक y ने दिया है फर्स्ट। तो आप ये देख भी पा रहे हो क्लियरली कि ये बिल्कुल अपोजिट चल रहे हैं दोनों एक दूसरे के। That is why the answer is -1। तो ये चीज लॉजिकल भी है और बिल्कुल बढ़िया चीज है ये, तो काफी अच्छे से आपको क्लियर हो गया क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करा जाता है और रैंक कोरिलेशन किस तरह से निकालते हैं। Now let us do another question जो थोड़ा सा ट्रिकी है, जहां पर दो या दो से ज्यादा रैंक्स सेम होती हैं, तो हम वो वाला क्वेश्चन करते हैं। Now let us attempt question number 15। यहाँ पर तीन वैल्यू सेम आ रही हैं x में और y में कोई वैल्यू सेम नहीं है, तो इस क्वेश्चन को भी लिखते हैं उसी तरीके से। मैंने ये क्वेश्चन नोट कर लिया है। क्वेश्चन है 40 50 60 60, x में है 40 50 60 60, then 80 50 70 60, 80 50 70 60। फिर y में है 80 120 160 170, 80 120 160 170, 130 200 210 130, 130, 210, 200, 210, 130। अब ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, आपको बहुत बढ़िया तरह से इसमें चीजें सीखने को मिलेंगी। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है रैंक कैसे देते हैं, तो पहले हम फॉर्मूला लिख लेते हैं। हम यहाँ पे सबसे पहले क्या कर लेते हैं, फॉर्मूला लिखते हैं। R equals 1 minus 6 summation d square upon n cube minus n। चलिए रैंक देना स्टार्ट करते हैं। रैंक x, जो भी रैंक्स, जो भी नंबर सेम आ रहे हैं ना, पहले उनको अपने दिमाग में नोट कर लीजिए। X में देखो 50 और 50 यहां पर दो बार आ रहा है, तो सवाल ये उठता है कि इसको कैसे रैंक देंगे। एक तो ये हो गया, और 60 जो है वो तीन बार आ रहा है। तो ये क्वेश्चन इतना परफेक्ट है कि इसमें आपको समझ आ जाएगा कि रैंक चाहे दो बार आए या तीन बार आए कैसे करते हैं। फिर कोई और नंबर रिपीट नहीं हो रहा है, तो क्या कीजिए, नॉर्मली कीजिए आप स्टार्टिंग में तो 40 को रैंक देंगे 1, दो 50 हैं, एक को रैंक मिलेगी 2, दूसरे को रैंक मिलेगी 3। तो आप क्या करो, दोनों 50 को रैंक दे दो 2 और 3 का average 2 + 3 divide by 2, 5 divide by 2 is 2.5। इसका लॉजिक क्या है, दो नंबर्स हैं, दोनों की रैंक सेम है, 50 को रैंक, एक 50 को मिलनी है 2, एक 50 को मिलनी है 3। अब सवाल ये उठता है कि कौन सी 50 को 2, कौन सी 50 को 3, दोनों 50 में लड़ाई हो जाएगी। यार मेरे को रैंक 2 चाहिए, दूसरे 50 का मेरे को रैंक 2 चाहिए, तो हम लड़ाई कैसे सॉल्व करा रहे हैं, किसी को रैंक 2 नहीं मिलेगी, दोनों को रैंक 2.5 मिलेगी। ना किसी को रैंक 2 मिल रही है ना किसी को 3 मिल रही है, दोनों को 2.5 2.5 मिल जाएगी। रैंक 2 और 3 मिला के आता 5, तो हमने क्या करा 2.5 दे दिया और 2.5 दूसरे को दे दिया, 2.5 और 2.5 मिला के भी आता है 5। Problem solve. 60 में देखिए 60 तीन बार आ रहा है, तो आप रैंक 1 दे चुके हो, 2 दे चुके हो, 3 भी रैंक दे चुके हो, ठीक है, रैंक 1 2 3 हो चुका है। अब रैंक बनती है 4 5 और 6, 4 5 और 6। अब ये तीन बार आ रहा है, तो क्या करो तीनों को प्लस करके कर दो डिवाइड बाय 3। बेसिकली एक 60 को रैंक मिलनी है 4, दूसरे 60 को रैंक मिलनी है 5, तीसरे 60 को रैंक मिलनी है 6। हम कह रहे हैं तीनों लड़ाई मत करो, तीनों का एवरेज निकाल के तीनों को एक रैंक दे देंगे 4 5 6 की जगह पर, क्योंकि तीनों सेम नंबर है। ये इसको सॉल्व करके आ रहा है 5, क्योंकि 4 + 6 is 10 + 5 is 15 divide by 3 is 5, तो तीनों को रैंक दे देंगे 5।
हमने 1 दिया, फिर 2 और 3 भी दे दिया एवरेज करके, फिर 4 5 6 भी दे दिया एवरेज करके, फिर 7 और 8, यहाँ पर आ गया 7 और ये आ गया 8। देख लीजिए 8 नंबर हैं और हमने 8 रैंक दी हैं। तो ये थोड़ा सा पार्ट ट्रिकी था, और 7 और 8 वाला तो इजी है, तो मैं उसको नॉर्मल ब्लू से लिख देता हूँ, जो मैंने रेड से लिखा है वो थोड़ा सा ट्रिकी था, बट काफी लॉजिकल भी है। Then rank हम देते हैं y को, y में भी अल्फाबेटिकल असेंडिंग ऑर्डर में आप कन्वर्ट कीजिए इसे और रैंक दीजिए, बट यहाँ पे दो नंबर्स रिपीट हो रहे हैं, that is 130 और 130। खुद ट्राई कर सकते हैं आप इसे। 80 को देते हैं रैंक 1, 120 को दे देते हैं रैंक 2। अब 130 को रैंक देनी है 3 और 4, तो हम क्या करते हैं 3.5 रैंक दे देते हैं दोनों को। 3 और 4 के बीच में क्या आता है 3.5, 3 + 4 डिवाइड बाय 2 भी कर सकते हो आप, 3 + 4 डिवाइड बाय 2, 130 के लिए ऐसे आ गया 3.5, दोनों 130 के लिए। तो 1 हो गया, 2 हो गया, 3 और 4 भी हो गया। अब रैंक देते हैं 5, 130 हो गया, 130 के बाद है 160, 3 और 4 हो गया तो फिर 5 रैंक देते हैं 160 को, फिर 170, फिर 200। मैंने कुछ गलती कर दी यहाँ पर, मुझे रैंक देनी चाहिए थी 6, 170 को 6, then 7, then 8, total 8 ही रोज हैं, तो यहाँ पे रैंक भी 8 ही होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। अब क्वेश्चन बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें कुछ भी ट्रिकी नहीं है, बस ये रैंक वाला पार्ट थोड़ा सा ट्रिकी था। अब आप नॉर्मल सॉल्व कर लीजिए, 0 then 0.5 then 0 then -1 then 4.5 then again 4.5 minus में, क्योंकि 4.5, then -1 then 1.5। अब इसका हम डी स्क्वायर कर लेते हैं और वैल्यू पुट करते हैं। आप इसको खुद ट्राई कीजिए अब इसके आगे। Now guys I hope आपने इसकी कैलकुलेशन कर ली है, आपकी कुछ वैल्यूज इस तरीके से आनी चाहिए थी। सबमिशन डी स्क्वायर आ रहा है 45, अगर आप वैल्यू को पुट करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह से आपका आंसर आ रहा है। एंड अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ रहा है, इसको सॉल्व करने के बाद इसको ना आपको डिवाइड ही करना चाहिए, तो यहाँ पे कैलकुलेशन ट्रिकी है, इसका कुछ सोल्यूशन है नहीं, तो आपको ये करना ही पड़ेगा। पहले इसको 3 से डिवाइड कीजिए, 3 से कैंसिल हो रहा है, फिर आपको पॉइंट में ही आंसर इसका निकालना पड़ेगा। तो सॉल्व करके आ रहा है 0.54 अप्रोक्सीमेटली। इसका एग्जैक्ट आंसर कुछ और भी आ सकता है, 5354, it's okay. फिर इसका आंसर आ रहा है 0.46।
और ये अप्रॉक्स आप लिख दीजिए, अगर आपका आंसर 0.4 समथिंग भी आ रहा है सो that is fine, मतलब इतना परफेक्ट आंसर आने की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, आपका एक डेसिमल प्लेस तक ठीक आ रहा है, that is okay. तो ये आपका पॉजिटिव, उप्स ये क्या हुआ, ये आपका पॉजिटिव कोरिलेशन है और ये आपका मीडियम पॉजिटिव, ये आपका है moderate positive, moderate positive correlation. अब जो आंसर मैंने गिवन, जो मैंने आंसर दिया है वहां पर वो है 0. I think 42 given है, तो उसको आप चेंज कर लीजिए, ये 0.46 कर लीजिए इसको, ठीक है, इतना चलता है उसमें, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग सॉल्व करते हैं रैंक कोरिलेशन क्वेश्चंस जब हमारी वैल्यूज दो रिपीट हो जाती हैं या तीन भी रिपीट हो जाती हैं तो भी हमने सीख लिया है। सो I hope आपको समझ आ गया है। इसी के साथ हमारे इस चैप्टर का हो जाता है दी एंड। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।